सुप्रभात मित्रों, मैं हूं संजय सिंघानिया और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Singhania SBC। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए वर्ग दसम का संस्कृत विषय का अध्याय नौ स्वामीदयानंद, इससे जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बने हैं उसे लेकर आया हूं। तो चलते हैं आज का वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे इस चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलते हैं आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन आपका ये रहा कि आर्य समाज की स्थापना किस नगर में हुई थी? आर्य समाज की स्थापना जो हुई थी वो किस नगर में हुई थी? ऑप्शन है मंगल बंगलोर, बी है मद्रास, सी है मुंबई और डी है पटना। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मुंबई नगर में जो आर्य समाज की स्थापना हुई थी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो आपका ये रहा कि स्वामीदयानंद का जन्म किस ग्राम में हुआ था? स्वामीदयानंद का जन्म किस गांव में हुआ था या ग्राम में हुआ था? ऑप्शन है झंकारा, बी है टंकारा, सी है लंकारा और डी है अंकारा। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, टंकारा गांव में जो हुआ था स्वामीदयानंद का जन्म हुआ था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन आपका ये रहा कि आर्य समाज की स्थापना कब हुई थी? आर्य समाज की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन है उन्नीस सौ पचासी, बी है अठारह सौ पचहत्तर, सी है सत्रह सौ पाँच और डी है उन्नीस सौ तीस। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर बी, अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में जो था आर्य समाज की स्थापना हुई थी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार आपका ये रहा कि मूल शंकर किनका नाम था? मूल शंकर किनका नाम था? ऑप्शन ए है स्वामीदयानंद, बी है राधा मोहन ओझा और सी है पंडित रामस्वरूप शुक्ल और डी है गणेश ओझा। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा option number A, Dayanand ji का जो नाम था स्वामीदयानंद का मूल शंकर नाम था बचपन का। चलते हैं next question, question number five. Question number five आपका ये रहा कि आर्य समाज के संस्थापक कौन थे? आर्य समाज के संस्थापक कौन थे? ऑप्शन है विवेकानंद, बी है स्वामी सरस्वत्यानंद, सी है स्वामी रामतीर्थ और डी है ऑप्शन स्वामीदयानंद। तो आर्य समाज के संस्थापक जो थे आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, Swami Dayanand ji थे जो आर्य समाज के संस्थापक हुए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छः। क्वेश्चन नंबर छः आपका ये रहा कि हिंदू समाज को छोड़कर किसने धर्मांतर अपनाया? हिंदू समाज को छोड़कर जो है किसने धर्मांतर अपनाया? ऑप्शन है निर्धन, बी है दलित, सी है अल्पसंख्यक, डी है असहाय। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा आपको ऑप्शन नंबर बी, दलित ने। दलित ने क्या किया? हिंदू समाज को छोड़कर धर्मांतर अपनाया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात।
क्वेश्चन नंबर सात आपका ये रहा कि स्वामीदयानंद का जन्म कब हुआ था? स्वामीदयानंद का जन्म कब हुआ था? ऑप्शन ए है उन्नीस सौ पचासी, बी है अठारह सौ पचासी, सी है अठारह सौ चौबीस, डी है उन्नीस सौ तीस। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर सी अठारह सौ चौबीस ईस्वी में हुआ था। और एक क्वेश्चन इससे यह भी बनता है कि स्वामीदयानंद का मृत्यु कब हुआ था? स्वामीदयानंद जी का मृत्यु कब हुआ था? तो आप जान लीजिए मृत्यु जो हुआ था स्वामीदयानंद जी का वो अठारह सौ तिरासी ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? अठारह सौ तिरासी ईस्वी में हुआ था। जन्म हुआ था अठारह सौ चौबीस और मृत्यु कब हुई? अठारह सौ तिरासी ईस्वी में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये रहा क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ कि स्वामीदयानंद के माता पिता किसके उपासक थे? स्वामीदयानंद के माता पिताजी किसके उपासक थे? ऑप्शन है शिव, बी है विष्णु, सी है गणेश और डी में है इंद्र। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर ए, शिव भगवान के उपासक थे। चलते हैं next question, question number nine. Question number nine, Swami Dayanand का निधन कब हुआ? ये बता चुके हैं स्वामीदयानंद का निधन कब हुआ था। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा क्या? ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा, यानी अठारह सौ तिरासी ईस्वी में स्वामीदयानंद का मृत्यु हो गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस आपका ये रहा कि स्वामीदयानंद कौन थे? स्वामीदयानंद कौन थे? ऑप्शन ए है आर्य समाज संस्थापक, बी है समग्र विकास संस्थान संस्थापक और सी है ब्रह्म समाज संस्थापक और ऑप्शन डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, आर्य समाज के संस्थापक। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह। क्वेश्चन नंबर ग्यारह ये रहा कि समाज सुधारक कौन थे? समाज सुधारक कौन थे? ऑप्शन ए है स्वामीदयानंद, बी है राधा मोहन ओझा, सी है पंडित राम स्वरूप शुक्ल और डी है गणेश ओझा। तो इसका भी राइट आंसर हो जाएगा आपको option number A Swami Dayanand. समाज सुधारक कौन थे? स्वामीदयानंद। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि स्वामीदयानंद का जन्म किस प्रांत में हुआ था, यानी किस राज्य में हुआ था? स्वामीदयानंद का जन्म किस राज्य में हुआ था? ऑप्शन है गुजरात, बी है बिहार, सी है राजस्थान और डी है पंजाब। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए गुजरात। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह है कि सत्यार्थ प्रकाश किसकी रचना है? सत्यार्थ प्रकाश किसकी रचना है? ऑप्शन ए है स्वामीदयानंद, बी है राधा राधा मोहन ओझा, सी पंडित रामस्वरूप शुक्ल, डी है गणेश ओझा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको option number A Swami Dayanand. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह। क्वेश्चन नंबर चौदह आपका ये रहा कि किसके कहने पर स्वामीदयानंद ने वैदिक ग्रंथ का प्रचार किया? किनके कहने पर जो है स्वामीदयानंद जी ने वैदिक ग्रंथ का प्रचार किया? ऑप्शन ए है गिरिजानंद, ऑप्शन बी है अमृतानंद और ऑप्शन सी है विरजानंद। तो इसका और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा option number C Virajanand.
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह। क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपका ये रहा कि निम्न में कौन मूर्ति पूजा के विरोधी थे? निम्न में कौन मूर्ति पूजा के विरोधी थे? ऑप्शन ए है स्वामीदयानंद, बी है राधा मोहन ओझा और सी है पंडित रामस्वरूप शुक्ल और डी है गणेश ओझा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको option number A Swami Dayanand. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सोलह। क्वेश्चन नंबर सोलह आपका ये रहा कि घर छोड़कर स्वामीदयानंद कहाँ गए थे? घर छोड़कर जो स्वामीदयानंद जी थे वो कहाँ गए थे? ऑप्शन है काशी, बी है आगरा, सी है मथुरा और डी है दिल्ली। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर सी मथुरा। घर छोड़कर स्वामीदयानंद कहाँ गए थे? मथुरा गए थे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की और नेक्स्ट क्वेश्चन आज का ये इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन होगा और इस पार्ट का भी लास्ट क्वेश्चन होगा। तो स्वामीदयानंद का जन्म कहाँ हुआ? स्वामीदयानंद का जन्म कहाँ हुआ? ऑप्शन है बंगाली, बी है गुजरात के टंकारा गांव में, सी है पंजाब में और डी है पटियाला में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर बी गुजरात के टंकारा गांव में हुए थे स्वामीदयानंद जी का जन्म। स्वामीदयानंद के नाम पर एक और कुछ चला है जिसका नाम है D A V. D A V school का नाम आप, आप लोग जानते होंगे। तो ये है डी ए वी। तो इसका पूरा नाम क्या होता है? तो इसका पूरा नाम आप लोग जो नहीं जानते हो तो जान लीजिए, इसका पूरा नाम होता है दया, डी से हो जाएगा दयानंद, ए से होगा एंग्लो और वी से होगा वैदिक, यानी कि दयानंद एंग्लो वैदिक। डी ए वी का पूरा नाम क्या हुआ? दयानंद एंग्लो वैदिक।